शिवपाल यादव अखिलेश यादव के रिष्टों में पड़ी दरार किसी से छुपी नहीं है थोड़े थोड़े समय के अंतराल में दोनों की तरफ से कुछ ऐसे बयान सामने आ जाते हैं तो मुलायम सिन्ह यादव की दिवार में पड़ी दरार को और छलका देते हैं इस वक्त सपा के टिकट पर जस्वंत नगर सीट से विधायक बने शिवपाल यादव के भारतिय जन्ता पार्टी में शामिल होने की खबरें काफी कम है माना जा रहा है कि जल्दी चाचा शिवपाल भतीजे अखिलेश को जटका देते आज भाजपा कमल्था में भी नजर आ सकते हैं हालांकि शिवपाल यादव की तरफ से लेकर कोई खाता प्रतिक्रिया नहीं आई है उन्होंने यह कह कर टाल दिया है कि वह उचित समय पर अगले कदम का खुलासा करेंगे उधर पूरे मामले पर समाजवादी पार्टी प्रमुख अखिलेश यादव की तरफ से टोपी बनाई गई है आप सोच रहे होंगे कि आप इसमें नया क्या है यह खबरें तो काफी समय से उड़ रही है तो जवाब है जरारुक मामला कुछ यू है कि एक बार फिर शिवपाल यादव और अखिलेश यादव की बीच रिष्टों में खटास देखने को मिली है दरसल हुआ यू की गुरुवार को सपाप्रमुख अखिलेश यादव कन्नौज में थे जहां पत्रकारों से बात्चीत में उन्होंने बीजेपी पर जम कर हमले किये और भगवा दल को लोग कल का सीरियल किलर बताया